नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SuperCoaching IAS by Testbook में। तो दोस्तों, अब ऑफिशियली मीडिया सोर्सेज का कहना शुरू हो गया है कि indian air force के बाद अब इंडियन नेवी भी rafale fighter jets उड़ाने वाली है। और ये साफ-साफ कह रहे हैं क्योंकि इनको फ्रेंच मीडिया के थ्रू ऐसा पता चला है और साथ ही साथ इंडियन डिफेंस मिनिस्ट्री में भी लोग बिना नाम लिए कह रहे हैं कि अब indian air force के बाद Rafale fighter jets Indian navy भी उड़ाने वाली है। तो दोस्तों, इसका मतलब ये हुआ कि f/a 18 super hornets उनका पत्ता कट चुका है। तो बोइंग का ये प्लेन यानी कि क्वालिफाई नहीं किया है, तो क्यों नहीं कर पाया उस पर भी चर्चा करेंगे। साथ ही साथ अलग-अलग प्रकार के career based take off and landing क्या होते हैं ये हमेशा न्यूज़ में रहता है, तो उस पर भी चर्चा हम करेंगे आज की क्लास में। तो दोस्तों, न्यूज़ में क्या है, indian air force के बाद अब इंडियन नेवी भी Rafale fighter jet from France खरीदने वाली है। तो इंडियन नेवी 26 रफेल मरीन एयरक्राफ्ट खरीदेगी। एंड ये अगर आप देखें तो फ्रेंच मीडिया का कहना है ऐसा कि जो डील है, फ्रेंच प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन जब इंडिया आएंगे मार्च में तब वो ऑफिशियली इसको साइन भी कर देंगे। तो इंडियन नेवी ने इसका मतलब ये हुआ कि American f/a 18 super hornet को रिजेक्ट कर दिया है। बोइंग का ये प्लेन था और रफेल एम के साथ जो ये डील हो रहा है रफेल मरीन का, ये एक माइलस्टोन होने वाला है इंडिया और फ्रांस के रिश्तों में। तो यहाँ पे आइए, पहले इससे पहले आगे बढ़ूं मैं आपको कुछ पर्टिकुलर टाइप्स ऑफ क्या लैंडिंग होती है और कैसी एयरक्राफ्ट की टेक ऑफ होती है फ्रॉम कैरियर, वो सब पर हम चर्चा कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप जो देख रहे हैं, this is short take off and vertical landing. तो आप ये देख रहे हैं ये एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्ट करने में सक्षम है, किस प्रकार से वर्टिकली लैंड कर रही है। और आप साथ ही साथ देख पाएंगे ये टेक ऑफ भी बहुत छोटे से रनवे से करने में सक्षम है। कुछ इस प्रकार से वापस देखिए, आप देख रहे हैं छोटा सा रनवे है, उसमें भी ये टेक ऑफ करने में सक्षम है। किस प्रकार से थ्रस्टर का डायरेक्शन बदलती है और तुरंत इजीली टेक ऑफ कर लेती है। दूसरा होता है दोस्तों CATOBAR, catapult assisted take off but arrested recovery. f/a 18 super hornet या रफेल मरीन, ये सब के सब अगर आप देखें तो कैटोबार या फिर CATOBAR catapult assisted take off but arrested recovery ही करती हैं। तो इसमें क्या होता है दोस्तों कि अगर आप टेक ऑफ की बात करें तो इस प्रकार से कैटापुल्ट के द्वारा इनको जैसे गुलेल चलती है कुछ वैसे ही थ्रस्टर्स ऑन होते हैं और फिर वो गुलेल ड्रॉप होता है और वो तेजी से प्लेन थ्रस्ट के साथ टेक ऑफ कर पाती है। और जहां तक बात होती है लैंडिंग की, तो उस वक्त इनके लिए अगर आप देखें तो एक अरेस्टर केबल्स लगे होते हैं, ये अरेस्टर केबल इसको पकड़ लेते हैं और प्लेन को तुरंत डिसेलरेट करवा देते हैं। तो अब इंडिया में जो हमारे दो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, तीनों में आप स्टोबार देखेंगे, short take off but arrested recovery. इसमें क्या होता है, शॉर्ट टेक ऑफ कराने के लिए एक रैंप होता है। तो यहां पे आप जो देख रहे हैं इस वक्त, आप देखिएगा कैसे ये अभी टेक ऑफ कर रहा है। आप देख रहे हैं रैंप के द्वारा छोटे से रनवे में टेक ऑफ कर लेता है। जहां तक बात है लैंडिंग की, तो लैंडिंग में अरेस्टर केबल्स का वापस इस्तेमाल किया जाता है और प्लेन तुरंत डिसलरेट हो जाता है। मानो जैसे प्लेन को आप देख सकते हैं यहाँ पे कैसे पकड़ लिया गया है किसी मतलब केबल्स के द्वारा, एरेस्टर्स के द्वारा तुरंत पकड़ लेते हैं और डिसेलरेट कर देते हैं। तो अब दिक्कत क्या हो रही थी ना कि जो normally F A eighteen super hornet हो गए या फिर फॉर दैट मैटर आप हमारे रफेल मरीन हो गए, वो सब के सब अगर आप देखें तो उनमें किसी में भी शॉर्ट टेक ऑफ नहीं हो रहा था, लंबा रनवे होता था। लेकिन इंडियन एयरक्राफ्ट कैरियर्स इस वक्त देखें तो वो छोटे साइज के हैं थोड़े, तो इसलिए उनमें छोटा रनवे भी रहता है, तो रैंप का इस्तेमाल किया जाता है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए इंडियन एयरक्राफ्ट कैरियर्स के साथ अगर ऑपरेशनल होना था तो उनका एक हमें टेस्ट करना बाकी था, वो था कि कैसे ये स्की जंप कैपेबिलिटी रख पाते हैं या नहीं, यानी कि छोटे से रनवे में क्या ये जंप करके टेक ऑफ कर पाते हैं या नहीं। तो इसी को ध्यान में रखते हुए इंडिया के जो दो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, I N S Vikrant, I N S Vikramaditya. I N S Vikramaditya पुराना वाला कीव क्लास एयरक्राफ्ट कैरियर है जो कि सोवियत यूनियन का था और उसको मॉडर्नाइज किया गया था। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो दोनों ही वॉरशिप स्टोबार एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, यानी कि स्की जंप करवाते हैं। तो इसी को ध्यान में रखते हुए रफेल मरीन और F A eighteen super hornets दोनों को ही गोवा में इनकी प्रॉपर टेस्टिंग की गई थी कि क्या ये स्की जंप कैपेबिलिटी शोकेस कर पाते हैं और टेक ऑफ कर पाते हैं या नहीं, और दोनों ही प्लेन्स कहा जा रहा है कि सक्सेसफुली कर पा रहे थे, उसमें कोई दिक्कत नहीं थी। तो अब सवाल उठता है आखिरकार F A eighteen super hornets उनको रिजेक्ट क्यों किया गया। तो दोस्तों यहाँ पे कहा जा रहा है कि देखिए टेक्निकल रीजंस तो क्लासिफाइड रहे हैं और आगे भी वो क्लासिफाइड ही रहेंगी, किसी को पता नहीं चलने वाला। लेकिन इसके सिवा कुछ बातें हैं जो हम सब जानते हैं, जो लोग ओपनली कर रहे हैं। तो उसके अनुसार अगर आप देखें तो जो रफेल का मेरीटाइम वर्जन या मरीन है, रफेल मरीन एयरक्राफ्ट है, वो indian air force के जो रफेल्स हैं उसके साथ 85% कॉमनैलिटी शेयर करता है, यानी 15% का ही अंतर है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो लॉजिस्टिक्स मैनेजमेंट होगा ना स्पेयर्स का, indian air force और इंडियन नेवी जॉइंटली बहुत जबरदस्त तरीके से कर सकती है। साथ ही साथ जो मेंटेनेंस होगा उसमें जो कॉमनैलिटी होगी वो भी बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होगी, और जो ट्रेनिंग होगा क्रू का वो भी काफी ज्यादा फायदेमंद होगा। दोस्तों होता क्या है कि आप सोच रहे हैं ट्रेनिंग मतलब एक या दो पायलट है उन्हीं को तो ट्रेन करना है, ऐसा नहीं होता है। जो प्लेन उड़ रहा है उसके पीछे दुनिया भर के स्टाफ होते हैं, मेंटेनेंस इंजीनियर होता है, दुनिया भर की चीजें होती हैं, उसके बाद दुनिया भर के लोग होते हैं, उसके बाद वो प्लेन सक्सेसफुली रन होता है। तो उसके लिए जो ट्रेनिंग फैक्टर है वो भी अगर आप देखें तो कॉमनैलिटी शेयर करेंगे तो common training schools Indian air force और नेवी जॉइंटली रन कर सकेगी विद रिस्पेक्ट टू रफेल्स, या फिर दोनों को एक साथ आसानी से एक दूसरे के लोगों को ट्रेन भी कर पाएंगे, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये काफी मेजर बेनिफिट होने वाला था जिस वजह से भारत ने रफेल को चुना था। इसके सिवा एक जियो स्ट्रेटेजिकली अगर हम देखें तो एक ट्रस्ट फैक्टर है। फ्रांस भी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी इंडिया की तरह फॉलो करता है, जरूरत पड़ने पे वो नाटो कंट्रीज के खिलाफ भी आवाज उठाता है।
जहां तक बात है इंडिया के साथ, वो बहुत ही, आप देखें तो इंडिया के साथ काफ़ी रिलायबल फ्रेंडशिप रही है विद रिस्पेक्ट टू फ्रांस। आपको याद होगा जब इंडिया ने न्यूक्लियर बॉम्ब टेस्ट किया था, उसके बाद भी दुनिया भर के देशों ने, फिर वो us हो या जापान हो, सभी ने इंडिया की निंदा की थी, लेकिन फ्रांस ने इंडिया की निंदा तब भी नहीं की थी। रादर कहा था कि बधाई दी थी कि आपने न्यूक्लियर वेपन टेस्ट किया है, और इंडिया की जो चैलेंजेस हैं उसको उन्होंने कहा भी था कि हम समझते हैं कि आप दो तरफ से किस प्रकार के दुश्मन से घिरे हुए हैं। तो इंडिया और फ्रांस का जो रिश्ता है दोस्तों, वो काफ़ी ज़्यादा रिलायबल रहा है। us के साथ वो रिलायबिलिटी फैक्टर नहीं मिलती कहीं, वो कभी भी दोस्त को किसी भी प्रकार से वो लोग एनॉय आसानी से कर सकते हैं। पाँच साल में जब सरकार बदलती है, वहाँ पे जैसे भी प्रेसिडेंट्स बदलते हैं, तो इस प्रकार से वो तुरंत का तुरंत एनॉय कर लेते हैं। चार साल में जब भी तुरंत एनॉय करना, आपने देखा होगा कैसे यू टर्न होता है, ट्रंप से बाइडेन आते आते कैसे यू टर्न हो गया, आपने देखा। तो इस प्रकार से वो उसके साथ रिलायबिलिटी फैक्टर नहीं है, कब सैंक्शन लगा सकते हैं, कब वो किस सिस्टम को वेपनाइज कर दें मालूम नहीं है। वॉर के टाइम में स्पेयर पार्ट्स की बहुत आवश्यकता होती है, क्या वो मेंटेनेंस बनी रहेगी। अनलाइक अदर प्लेटफॉर्म्स, प्लेन में तो बहुत ज़्यादा चैलेंज होता है स्पेयर पार्ट्स का। हर टेक ऑफ, हर लैंडिंग के साथ प्लेन में काफ़ी, वो भी carrier based take off and carrier based landing में प्लेन में काफ़ी जर्क आता है, काफ़ी चैलेंजेस होते हैं, और उसमें अगर आप देखें तो काफ़ी स्पेयर पार्ट्स की ज़रूरत पड़ती रहती है। तो us के साथ वो ट्रस्ट फैक्टर नहीं है कि वॉर के टाइम वो मेंटेन करेगा या नहीं करेगा, लेकिन France has been a time tested weapon supplier. हमने काफ़ी जंग लड़ी है फ्रेंच वेपन्स के साथ, और वो इंश्योर करता है कि जो वेपन्स हैं उनकी सप्लाई बनी रहती है। इसराइल भी वैसा ही रहा है। तो इस केस में इंडिया ने यही सबको ध्यान में रखते हुए डेफिनेटली f/a 18 को रिजेक्ट किया है। अदरवाइज कहा जाता है technically F eighteen super hornets are also very good wonderful weapon है। और इतना ही नहीं, बोइंग ने तो काफ़ी कुछ इंडिया को डील भी वो बैक हैंडेड तरीके से ऑफर कर रहा था कि साढ़े तीन बिलियन का इंडियन इकॉनमी में ही हम इन्वेस्ट करवाएंगे अगर आप ये f/a 18 super hornets लेते हैं। इन सब के बावजूद भी इंडिया ने रिजेक्ट किया है। उसके पीछे ये कारणों का तो रोल जबरदस्त डेफिनेटली बहुत बड़ा रहा होगा। दोस्तों आज की क्लास पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। टेलीग्राम चैनल है जहां पर जुड़ के आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी एक साल की UPSC CSE की सब्सक्रिप्शन की कीमत उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। GS course, optional course, subject course, CSAT सारे कोर्सेज मिलते हैं। सुपर टीचर्स के द्वारा कोर्स मिलता है एंड ये सब मिल रहा है केवल उनतीस नौ सौ निन्यानवे में, जब आप Coupon Code Kinjal यूज़ कर रहे हैं, जिससे आपको मिलता है Maximum Discount. तो आप निश्चिंत होकर इस कोड का इस्तेमाल करें और हमसे जुड़ें ज़रूर, और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।